दोस्तों, इस समय पाकिस्तान की वायुसेना और पाकिस्तान की जनता खूब दबाकर खुशियाँ मना रही है, क्योंकि इतिहास में ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि पाकिस्तान की वायुसेना भारतीय वायुसेना से 14 साल आगे निकलने जा रही है। इस बात को आप बिल्कुल भी हल्के में मत लेना, क्योंकि रशिया, चाइना, अमेरिका और यूरोप के कई डिफेंस एक्सपर्ट भी भारत को इस बात की चेतावनी दे चुके हैं कि अगर भारत ने जल्द से जल्द कोई स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं लिया तो पाकिस्तान की वायुसेना भारत से 14 साल आगे निकल जाएगी। दरअसल पूरा मामला कुछ इस प्रकार है कि हाल ही में ही चाइना की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि 2025 से हम पाकिस्तान की वायुसेना को अपने J thirty one fighter jet की डिलीवरी करना शुरू कर देंगे। वहीं पर इस समय भारत के एमका लड़ाकू विमान को देखा जाए तो हमारे एमका लड़ाकू विमान को आने में अभी भी 10 से 11 सालों का समय लगने वाला है। जहां पर एक तरफ भारत के पास कोई भी स्टेल्थ फाइटर जेट नहीं होगा, वहीं पर आने वाले एक साल के अंदर अंदर पाकिस्तान की वायुसेना के पास पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट आने शुरू हो जाएंगे और हम केवल 4.5 जनरेशन के फाइटर जेट का इस्तेमाल कर रहे होंगे। जो ये पाकिस्तान के पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट होंगे, यानी कि जे थर्टी वन, जैसे ही ये पाकिस्तान की वायुसेना को मिलने शुरू होंगे, उसी दिन से ही पाकिस्तान की वायुसेना को भारतीय वायुसेना के खिलाफ एक बड़ा एडवांटेज मिलेगा। आप सब ये बात जानते हो कि इस समय पाकिस्तान के कुछ pilot J thirty one fighter jet को उड़ाने की ट्रेनिंग चाइना से लेने में लगे हुए हैं। इस तरीके की ट्रेनिंग हमारे पायलट ने जब की थी, जब हमने फ्रांस के साथ रफाल फाइटर जेट की डील की थी और इस डील के दौरान जब हमको फाइटर जेट मिलने शुरू हुए थे, उससे दो साल पहले ही फ्रांस ने हमारे पायलट को ट्रेनिंग दी थी। यानी आने वाले दो सालों में अगर पाकिस्तान की वायुसेना को J thirty one fighter jet मिलने शुरू हो जाएंगे तो आप इस बात को देखकर बिल्कुल भी हैरान मत होना। इस पूरे ही केस को लेकर आज पाकिस्तान की तरफ से एक एनालाइज को भी पेश किया गया है, जिसमें पाकिस्तान की तरफ से बोला गया है कि जिस दिन हमारी वायुसेना के पास J thirty one fighter jet आ जाएंगे, उसी दिन से ही हमारी वायुसेना भारतीय वायुसेना से 14 साल आगे निकल जाएगी। साथ में पाकिस्तान का यह भी कहना है कि इस समय भारतीय कंपनियों के हालात को देखा जाए तो इनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत ही ज्यादा खराब है और अगर ये फिर भी एमका को समय पर बनाकर तैयार कर लेती है तो फिर भी ये हमारे फाइटर जेट का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। ऐसा पाकिस्तान की तरफ से इसलिए भी बोला जा रहा है क्योंकि इतना हमारी वायुसेना को पहला एमका लड़ाकू विमान मिलेगा, इतना पाकिस्तान की वायुसेना के पास 200 की संख्या में स्टेल्थ फाइटर जेट मौजूद होंगे। क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से प्लानिंग ये की गई है कि सौ की संख्या में तो हम चाइना से J thirty one fighter jet को लेंगे और 100 की संख्या में हम तुर्की से तुर्की के कान स्टेल्थ फाइटर जेट को लेंगे। यानी पाकिस्तान की वायुसेना के पास 200 स्टेल्थ विमान मौजूद होंगे। वहीं पर हमको इनको काउंटर करने के लिए एक भी ऐसा फाइटर जेट मौजूद नहीं होगा जिससे हम इन 200 फाइटर जेट का मुकाबला कर पाए। लेकिन आप कहेंगे कि पाकिस्तान के पास तो खाने तक के पैसे के लाले पड़े हुए हैं तो ये फाइटर जेट को कैसे खरीद लेंगे? इस बात के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि पाकिस्तान को चाइना और तुर्की की तरफ़ से क्रेडिट लाइन दी जाती है, यानी कि चाइना और तुर्की इनको हथियार दे देते हैं और उनकी पेमेंट ये काफ़ी आसानी से छोटी छोटी किश्तों में पे करते हैं। इसीलिए अब भारतीय डिफेंस एक्सपर्ट्स का भी कहना है कि भारत को जल्द से जल्द किसी देश से स्टेल्थ फाइटर जेट को खरीदना होगा, नहीं तो हमारी वायुसेना पाकिस्तान की वायुसेना से 14 साल पीछे हो जाएगी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमारी वायुसेना को F thirty five fighter jet को लेना चाहिए या फिर आपका यह मानना है कि हमको सू 57 फाइटर जेट को लेना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.